Hello friends, welcome to my channel pointourclasses. Friends, आज हम करने वाले हैं टॉपिक जिसका नाम है DIET. DIET की फुल फॉर्म है district institute of education and training और इसका हिंदी में नाम है जिला शिक्षा व शिक्षण संस्थान। और ये जो DIET की स्थापना किस योजना के तहत की गई थी, तो ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के तहत की गई थी। तो इस नीति के तहत कहा गया था कि प्रत्येक जिला स्तर पर जो शिक्षक प्रशिक्षण विद्यालय है इसको DIET के अंग के रूप में स्वीकार करके इस संस्थान की स्थापना की गई थी। और इसकी जो शुरुआत है वो उन्नीस सौ सतासी से अठासी के बीच में हुई थी। राजस्थान में 1989 से 90 के बीच में 27 जिलों में DIET की स्थापना हो चुकी थी और वर्तमान समय में राजस्थान के सभी जिलों में क्या है, DIET की स्थापना हो चुकी है। अब DIET है जो उसकी स्थापना किस उद्देश्य को लेकर की गई थी, तो ये देखते हैं। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 जिसमें ये कहा गया था कि प्राथमिक स्तर पर सभी को क्या है, अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जानी चाहिए। इस योजना के क्रियान्वयन के लिए क्या है, DIET की स्थापना की गई थी। इसके बाद ये कहा गया है कि जो ग्रामीण व नगरीय क्षेत्र है वहाँ पर शिक्षा से रिलेटेड जितने भी व्यक्ति हैं उनको शैक्षिक पाठ्यक्रम, शिक्षण विधि व प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हो रही प्रगति से परिचित करवाना। यानी कि जो DIET है वहाँ पर क्या है, जो अध्यापक है उनको प्रशिक्षित किया जाता है, उनको शिक्षा दी जाती है। और उनको किस क्षेत्र में शिक्षा दी जाती है, तो शिक्षा के क्षेत्र में जो भी नवीन चीज़ें हो रही हैं, जो भी नई नई शिक्षण विधियाँ आ रही हैं, जो भी प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में प्रगति हो रही है, उन सब के बारे में अध्यापकों को शिक्षा प्रदान की जाती थी। तो शिक्षा को सार्वजनिकरण करने के लिए और शिक्षक है जो उसको आत्मविश्वास, निष्ठा व व्यवसाय के प्रति निष्ठा का भाव उत्पन्न करने के लिए DIET का योगदान रहा है। अब जो DIET है उसमें कौन-कौन आते हैं, उनका जो संगठन है इसको देखते हैं। तो सबसे पहले DIET में एक तो होते हैं एक प्रधानाचार्य, एक उप प्रधानाचार्य, पांच वरिष्ठ व्याख्याता, तेरह व्याख्याता, एक पुस्तकालय अध्यक्ष, एक लेखाकार, दो वरिष्ठ लिपिक, पांच कनिष्ठ लिपिक और एक तकनीशियन। इसके बाद कहा गया है कि राजस्थान में 33 जो जिले हैं वहां पर क्या है, DIET की स्थापना की गई है। तो इसमें एक DIET है राजकीय संस्कृत शिक्षण प्रशिक्षण विद्यालय और इसकी स्थापना कहाँ पर है, जयपुर में। ये एकमात्र है राजकीय संस्कृत शिक्षण प्रशिक्षण और ये कहाँ पर है, जयपुर में। इसके बाद एक और है, यहाँ पर नाम दिया हुआ है कि एक राजकीय अल्पभाषी शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान और इसकी स्थापना कहाँ पर की गई है, अजमेर में। अगर ये आ जाए कि एक राजकीय संस्कृत तो, तो जयपुर में, और अगर आ जाए कि एक राजकीय अल्पभाषी शिक्षक तो ये कहाँ पर है, अजमेर में। इसके साथ ही पंद्रह निजी शिक्षण संस्कृत शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की गई है। बट ये जितने भी हैं ये कौन से क्षेत्र में है, निजी क्षेत्र में। इसके साथ ही निजी एसटीसी स्कूल दो सौ उन्नीस क्या है, निजी एसटीसी स्कूल की भी स्थापना की गई है। अब ये जो जो DIET है इनके क्या क्या कार्य हैं तो देखते हैं। पहला कार्य है प्रशिक्षण देना। जो DIET है वो दो प्रकार का प्रशिक्षण देती है। एक सेवा पूर्व प्रशिक्षण, यानी कि अध्यापक बनने से पहले का जो प्रशिक्षण दिया जाता है, जिसमें हम एसटीसी, B.Ed या फिर डीएड ये जो भी करते हैं ये सभी क्या है सेवा पूर्व प्रशिक्षण में आता है, जिसमें जो भी जो भी बालक बालिकाएं होती हैं, जितने भी बच्चे होते हैं उन सभी को आगे के लिए शिक्षा प्रदान करने के लिए क्या है उन्हें शिक्षा दी जाती है कि किस तरीके से अध्यापक होता है, उसे बच्चों को किस तरीके से पढ़ाना है, इस प्रकार की क्या है शिक्षा दी जाती है। एक है सेवाकालीन प्रशिक्षण, यानी कि जो वर्तमान समय में सेवा कर रहे हैं, यानी कि वो ऑलरेडी क्या है अध्यापक है, लेकिन उनको भी प्रशिक्षण दिया जाता है ताकि वो और अच्छे तरीके से क्या है शिक्षा छात्रों को प्रदान कर सकें। इसके बाद दूसरा काम क्या है, शिक्षा में नवाचार को बढ़ाना, यानी कि शिक्षा में नए नए यानी कि जो भी विधियां हैं उसको बढ़ाने का जो कार्य है वो भी DIET करती है। और जो DIET है वो अनुसंधान व विस्तार सेवा कार्य भी करती है, यानी कि शिक्षा में किस तरीके से नवाचार किया जाए इसके लिए बहुत सारे क्या है प्रयोग किए जाते हैं, अनुसंधान किए जाते हैं और उसके बाद उसको क्या है शिक्षा व्यवस्था में अप्लाई किया जाता है। इसके बाद है जिला स्तर पर शैक्षिक तकनीक का विस्तार करना, यानी कि जो शिक्षा है उसमें क्या है तकनीकों का यूज होना चाहिए और तकनीक शिक्षा यानी कि तकनीक की क्या है शिक्षा दी जानी चाहिए, इसका विस्तार किया जाता है। इसके बाद है शिक्षण अधिगम सामग्री का विकास करना, और यहाँ पर जो शिक्षक है उनको यह भी यानी कि शिक्षण करवाया जाता है कि किस तरीके से हम शिक्षण अधिगम सामग्री है उसका विकास कर सकते हैं, कौन कौन सी जो सामग्री है उसका यूज़ कर सकते हैं, जिसके कारण जो भी हमारा शिक्षण होगा वो बहुत ज़्यादा रुचिकर और प्रभावशाली होगा। इसके बाद है कि शिक्षा संस्थान व नोडल स्कूल को परामर्श व सहायता देना, ये काम भी DIET करती है। उसके बाद संसाधन व अधिगम केंद्र के रूप में कार्य करना, जो DIET है वो अधिगम केंद्र के रूप में भी क्या है कार्य करती है। स्थानीय आवश्यकता हेतु पाठ्यक्रम का निर्माण करना, इसके साथ ही जो DIET है वो यानी कि स्थानीय आवश्यकता यानी कि उस समय उस जो क्षेत्र में किस चीज़ की ज़्यादा आवश्यकता है उसको ध्यान में रखते हुए वो पाठ्यक्रम का निर्माण करती है। सर्व शिक्षा अभियान को सफल बनाना, यानी कि जो सर्व शिक्षा अभियान है इसको सफल बनाने में भी DIET की महत्वपूर्ण भूमिका है। प्रशासन संबंधी गतिविधियों का संचालन करना, जो DIET है वो प्रशासन से रिलेटेड जो भी गतिविधियां होती हैं उनका भी संचालन करती है। इसके साथ ही जो DIET है वो औपचारिक व अनौपचारिक शिक्षा के बीच की जो दूरी है उसको घटाकर उसमें एकात्मकता स्थापित करती है। शिक्षक है जो उसमें शैक्षिक गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए समय समय पर उनके लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित करती है, यानी कि कुछ ऐसे कार्यक्रम यानी कि चलाए जाते हैं, आयोजित किए जाते हैं जिसमें शिक्षक भाग लेते हैं और उन शिक्षकों के क्या है शैक्षिक गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए उन्हें क्या है प्रशिक्षण दिया जाता है।
इसके बाद है कि शिक्षक प्रशिक्षण के अतिरिक्त पूरे जिले के लिए यानी कि शिक्षा के लक्ष्य को निर्धारित करती है। यानी कि पहले तो वो क्या शिक्षा के लक्ष्य को निर्धारित कर देगी, उसके बाद उनके लिए आवश्यक संसाधन जुटाएगी, उसके बाद जो भी आंकड़े होंगे उनको एकत्रित करेगी, फिर उनका विश्लेषण करेगी, विश्लेषण करने पे क्या है निष्कर्ष निकालेगी। यानी कि इस तरीके से सारी प्रक्रिया है जो वो DIET कंप्लीट करती है जिले के क्षेत्र में, ठीक है। उसके बाद आगे लिखा हुआ है कि पाठ्यक्रम और कार्यानुभव मूल्यांकन करके उसमें सुधार करना, यानी कि इसके साथ ही ये बहुत सारे मूल्यांकन करती है और मूल्यांकन के बाद ये देखती है कि कौन सी कमियां हैं और उन कमियों को दूर करने का भी प्रयास करती है। इसके बाद लिखा हुआ है कि आधुनिकतम तकनीकी शिक्षा संबंधित समस्त साधन सुविधाएं उपलब्ध करवाना, जैसे कि कंप्यूटर आधारित जो अधिगम है, टीवी, वीसीआर, इस तरीके से जो भी तकनीकी से रिलेटेड जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध करवाती है। DIET एक प्रकार का क्या है, आवासीय संस्था है और यहाँ पर जो अध्यापकगण हैं वो साथ में रहकर सा, साहित्यिक, सामाजिक व सांस्कृतिक जो कार्यक्रम है या फिर खेल, व्यायाम, इन सब में भाग लेकर इससे क्या होता है कि उनमें एक तो सामूहिक सहयोग की भावना उत्पन्न होती है, दूसरा कि स्वच्छ प्रतियोगिता की भावना का विकास होता है। DIET के द्वारा विभिन्न विषय है जो उनके पाठ्यक्रम की रचना व मूल्यांकन की जो पद्धतियों का निर्धारण करने में भी अध्यापक की सहायता की जाती है। यानी कि जो DIET है वो पाठ्यक्रम का निर्धारण भी करती है और मूल्यांकन की पद्धतियां हैं उसका भी क्या है निर्धारण करती है। अब आगे देखते हैं DIET के विभाग की, DIET के कौन कौन से विभाग हैं। तो पहला जो विभाग है उसका नाम है प्रशासनिक शाखा विभाग, जो कि क्या है प्रशासन से रिलेटेड जितनी भी गतिविधियां हैं वो संभालता है। इसके बाद है योजना व प्रबंध, यानी कि जो कि स्कूल की मैपिंग या फिर माइक्रो प्लानिंग है जो उसमें अधिकारियों को क्या है सहयोग प्रदान करता है। इसके साथ ही जो हेडमास्टर होते हैं या ब्लॉक स्तर पर जो शिक्षण अधिकारी हैं उनको भी प्रशिक्षण प्रदान करता है। इसके बाद आगे है पाठ्यक्रम शिक्षण सामग्री का विकास व मूल्यांकन, कि ये जो विभाग है ये पाठ्यक्रम का निर्माण करता है, जो शिक्षण सामग्री है उसका विकास करता है और जो भी पाठ्यक्रम का निर्माण किया है उसका क्या है वो मूल्यांकन भी करता है। इसके बाद आगे लिखा हुआ है सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण क्षेत्र, यानी कि जो सेवा में पहले से यानी कि हैं जो यानी कि अध्यापक जो काम कर रहे हैं उनको भी क्या है प्रशिक्षण प्रदान करता है। एक है सेवा पूर्व, यानी कि यहाँ पर सेवा पूर्व आएगा तो जो सेवा पूर्व शिक्षक प्रशिक्षण, यानी कि ऐसे अध्यापक, भावी अध्यापक जिसे आप कह सकते हैं जो अभी सेवा में नहीं है उनको भी क्या है वो शिक्षण प्रदान करता है, यानी कि B.Ed के स्टूडेंट्स या डीएड के या बीएसटीसी के। उसके बाद है शैक्षिक प्रौद्योगिकी, यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में जो प्रौद्योगिकी है उसके उससे रिलेटेड जितने भी कार्य होते हैं वो शैक्षिक प्रौद्योगिकी प्रभाग है जो वो संभालता है। इसके बाद है कार्यानुभव, यानी कि इसमें क्या होता है कि कार्यानुभव में सामुदायिक सेवा कार्यक्रम आयोजित करता है। ये जो विभाग है ये क्या है, ये सामुदायिक सेवा कार्यक्रम आयोजित करता है। इसके बाद है जिला संदर्भ इकाई प्रौढ़ व अनौपचारिक शिक्षा। ये जो विभाग है ये क्या करता है, पर्यवेक्षकों को प्रशिक्षित करता है। तो इस तरीके से जो DIET है उसके कितने विभाग हैं, तो इसके आठ विभाग हैं। तो आई होप आपको DIET के बारे में समझ में आ गया होगा। तो DIET की फर्स्ट आपको एक फुल फॉर्म याद रखनी है, दूसरा कि ये जो योजना है ये कब चलाई गई थी और ये योजना किसके आधार पर चलाई गई थी और जो DIET के क्या क्या काम है। तो इसका मेन काम यही है कि अध्यापकों को शिक्षा प्रदान करना, यानी कि प्रशिक्षण देता है, जिसके कारण शिक्षा के क्षेत्र में जो भी नई नई बातें आ रही हैं, जो भी नई नई गतिविधियाँ हैं, उन सभी से जो अध्यापक है वो परिचित हो सके और वो उसे अपनी शिक्षण प्रक्रिया में यूज़ कर सकें। इसके बाद आपको ध्यान देना है DIET के विभाग जिनकी संख्या कितनी है, आठ। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो please like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.